Hello everyone, welcome back to UGC NET MENTOR. I hope you all are doing well. Guys, video में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैं इस चैनल पे आपको UGC NET से रिलेटेड सारी अपडेट देता रहता हूं और साथ ही किसी गवर्नमेंट कॉलेज या किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर की वैकेंसी निकलती है तो उससे रिलेटेड अपडेट भी मैं आपको यहाँ पर देता रहता हूँ। सो गाइज, मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। सो गाइज, ये वीडियो आप बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है because ये है इस बार जेआरएफ पक्का सीरीज की फर्स्ट वीडियो। हमने इस एक सीरीज स्टार्ट की है इस चैनल पर जिसका नाम है इस बार जेआरएफ पक्का series for UGC NET paper 1। ये Paper 1 के लिए हमने स्टार्ट की है, मतलब Paper 1 की हम कंप्लीट प्रिपरेशन करने वाले हैं यहाँ पर और 10 के 10 यूनिट को हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। सो गाइज, मेक श्योर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही मुझे आपके सपोर्ट की जरूरत है। आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि जितने भी आपके फ्रेंड्स हैं सभी की जो प्रिपरेशन है Paper 1 के लिए वो अच्छी हो सके। My name is Mohammad Azam and I am assistant professor in Guru Gobind Singh IP University New Delhi and this is my qualification. And guys, one more thing, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना because इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद अगर यूनिट 1 से कोई क्वेश्चन आता है, Paper 1 के यूनिट 1 से कोई क्वेश्चन आता है तो डेफिनेटली आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर पाएंगे because मैं इन MCQs के थ्रू जितने भी टॉपिक हैं आपके यूनिट 1 के अंदर मैं उन सभी टॉपिक को कवर करने की कोशिश करूंगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट MCQs हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना ताकि सारे टॉपिक आपके कवर हो जाएं यूनिट 1 के अंदर के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video. UGC NET MENTOR Originals presents इस बार जेआरएफ पक्का series for UGC NET paper 1 unit wise important MCQs। तो आज हम कवर करने जा रहे हैं यूनिट 1। पहले हम सब लोग समझ लेते हैं Paper 1 के अंदर टोटल कितनी यूनिट है और हमें कौन-कौन सी यूनिट किस तरीके से कवर करनी है। सो, आपका Paper 1 का जो कोड होता है that is 00। टोटल आपको पता होगा, I think you all are aware about all these units. Total 10 units हैं यहाँ पर। teaching aptitude फर्स्ट यूनिट होती है आपकी, research aptitude, comprehension that is reading comprehension, communication, mathematical reasoning and aptitude, logical reasoning, data interpretation, information and communication technology, people development and environment and higher education system. ये 10 यूनिट हमें कवर करनी है और मैं इस 10 के 10 यूनिट के MCQs के थ्रू इन 10 के 10 यूनिट को कवर करने वाला हूँ और इसमें जितने भी टॉपिक हैं इन सारे टॉपिक को मैं MCQs के फॉर्म में कवर करने वाला हूँ। सो, यहाँ पर आप सभी को पता होगा I think कि 5 क्वेश्चंस जो हैं वो हर एक यूनिट से आते हैं और हर एक क्वेश्चन की जो वेटेज है वो दो-दो मार्क्स की होती है। मतलब 10 यूनिट है, हर यूनिट से जो क्वेश्चन बनेंगे वो 5 क्वेश्चन बनेंगे, तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हो जाएंगे 50। Paper 1 में टोटल 50 क्वेश्चंस आते हैं और हर क्वेश्चन की जो वेटेज है वो 2 नंबर है, 2 मार्क्स मिलते हैं हर एक क्वेश्चन के। So it means unit paper 1 की जो वेटेज है that is 100 marks, आपकी 100 मार्क्स की वेटेज है। एंड गाइज मैं एक चीज़ और बता दूं, मैं अपना खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस मैं आपको बता रहा हूँ कि आपका जो Paper 1 है that is more, more scoring than paper 2। अगर आप Paper 1 में अच्छा स्कोर कर लेते हैं तो आपके जेआरएफ क्वालिफाई करने के जो चांसेस हैं वो बहुत बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। सो गाइज हमें Paper 1 की अच्छे से प्रिपरेशन करनी है।
चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट यूनिट है आपका teaching aptitude. पहले हम आज इसको कवर करेंगे, देन नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे यूनिट नंबर टू को। Question number first, suppose the teachers are busy in cracking filthy jokes and you are also there, but you are unable to stop them, you should. अब हमें क्या करना चाहिए? अगर टीचर आपका जो है वो फिल्थी जोक्स कर रहा है क्लास में तो क्या करना चाहिए? Persuade them decently not to waste their time in filthy jokes, live in isolation और change the group, instruct them to mind their language while passing leisure time, be critical and remind them for the nobility of their jobs. Guys, मैं आपको बता दूं, मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं। अगर teaching aptitude से क्वेश्चन आएगा तो आप किसी भी क्वेश्चन को इजीली आंसर कर पाएंगे अगर आपको ये ट्रिक पता होगी। द ट्रिक इज कि अगर आप एक टीचर हो तो एक टीचर के तरीके से आप सोचो कि आप उस टाइम पर क्या एक्शन लेने वाले हो किसी गिवन सिचुएशन का, और आपको जो जो आप एक्शन लेने वाले हो that must be on ethical basis. मतलब जो जो आपका एक्शन होने वाला है दैट मस्ट बी एथिकल। जो आपका एक्शन है वो एथिकल होना चाहिए और अच्छा होना चाहिए, मतलब पॉजिटिव होना चाहिए, कोई नेगेटिव तरीके का आपको, आपको एक्शन नहीं लेना है एज ए टीचर। तो आपको आंसर भी इसी पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है कि एज अगर आप टीचर हो तो आप यहाँ पर क्या करोगे। तो सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे क्या करेंगे हम, परसुएड देम डिसेंटली, हम उनको प्यार से बताएंगे that not to waste their time in filthy jokes, मतलब अजीब से जोक मारने में अपना टाइम वेस्ट ना करें। तो इसका ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा सही आंसर। क्वेश्चन नंबर टू देख लेते हैं। Research has shown that most frequent symptom of nervous instability among teachers is. First इसका आंसर है digestive upset, explosive behaviour, fatigue and worry. यहाँ पर क्वेश्चन में बताया गया था कि जो आपके टीचर हैं अगर उनका नर्वस इंस्टेबिलिटी रहती है तो उनका रीजन क्या हो सकता है। सो, इसका जो एक रीजन हो सकता है दैट इज एक्सप्लोजिव बिहेवियर. जो उनका टीचर का जो बिहेवियर है अगर वो एक्सप्लोजिव है, मतलब कुछ अजीब तरीके से बिहेव कर, करते हैं, वो थोड़ा सा ज़्यादा ही अग्रेसिव हो जाते हैं, तो उस टाइप का बिहेवियर हमें नहीं अपनाना चाहिए और उसकी वजह से इंस्टेबिलिटी आती है हमारे बिहेवियर में। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर बी है दैट इज राइट आंसर. मैं कोशिश करूंगा कि जितने भी आपके यहाँ पर मैंने MCQs कवर कर रहे हैं वो सारे के सारे MCQs हैं वो सभी टॉपिक को कवर कर सकें यूनिट वन के। So question number third, which of the following is not a characteristics of good achievement test. अगर आप टेस्ट ले रहे हो तो उसका एक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या नहीं हो सकता है। तो रिलायबिलिटी होनी चाहिए, ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए, वैलिडिटी होनी चाहिए, एम्बिजिटी मतलब होता है अस्पष्टता, मतलब चीजों का क्लियर ना होना। तो अगर आप अचीवमेंट टेस्ट ले रहे हो किसी चीज का so that must be clear. तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है वो यहाँ पर गलत है, उसका मतलब ऑप्शन नंबर सी जो है वो हमारा राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। Question number fourth, for a teacher which one of the following method would be correct for writing on the blackboard.
For a teacher which one of the following method would be correct for writing on the black board. अगर आप ब्लैक बोर्ड पर लिख रहे हो तो कौन सा मेथड सही है? फर्स्ट ऑप्शन है writing fast and as clearly as possible. क्या हमें फास्ट लिखना चाहिए? तो जरूरी नहीं है। Writing the matter first and then asking students to read it, then asking a question to student and then writing the answer as stated by them, and then writing the important points as clearly as possible. तो सबको पता है कि जो ऑप्शन नंबर डी है that will be the right answer. क्यों? क्योंकि जो हमें, जो भी हमने पॉइंट्स लिखे हैं वो हमें इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखने चाहिए ब्लैक बोर्ड पे, और plus that points must be clearly visible, जितना अच्छे से हो सके उसको हमें प्रेजेंट करके लिखना चाहिए। तो यहाँ पर हमें ओनली इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखना चाहिए, तो इसका मतलब option number D is the right answer. As a teacher हमें सोचना है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एज ए टीचर आपको सोचना है और आपका आंसर जो है वो सही होगा। Question number fifth, dynamic approach to teaching means. अगर आप टीचिंग के डायनेमिक अप्रोच को यूज कर रहे हैं, इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ? Teaching should be forceful and effective. Teaching जो है वो फोर्सफुल होना चाहिए। तो क्या फोर्सफुल टीचिंग जो है वो डायनेमिक टीचिंग होगी? नहीं। Teacher should be energetic and dynamic. Teacher की खुद की बात कर रही है कि टीचर मस्ट बी डायनेमिक, तो हाँ, लेकिन हमें टीचिंग की बात बतानी है कि टीचिंग कब डायनेमिक होगी। यहाँ पर ओनली टीचर की बात की जा रही है। The topic of teaching should be not be static but dynamic. जो टीचिंग का टॉपिक है that must not be static और बट डायनेमिक होना चाहिए। और फोर्थ ऑप्शन है इसका, the student should be required to learn through activities. ये जो आपका फोर्थ ऑप्शन है that is dynamic means of teaching, जहां पर हम स्टूडेंट्स को एक्टिविटीज के थ्रू समझाने की कोशिश करते हैं, उनको लर्न कराने की कोशिश करते हैं नई नई चीज़ों को। तो यहाँ पर जो आपका फोर्थ ऑप्शन है, option number D, that will be the right answer. Question number six में, if you get an opportunity to teach a visually challenged student along with normal student, what type of treatment would you like to give him in the class? अगर आपको एक विजुअली चैलेंज्ड चैलेंज बच्चे को पढ़ाने का मौका मिले तो उस केस में आप क्या करेंगे इस क्लास में? Not giving him extra attention because majority में सफर। क्या आप उसे एक्स्ट्रा अटेंशन नहीं देंगे क्योंकि जो मैक्सिमम बच्चे हैं वो सफर करेंगे इसकी वजह से? या फिर take care of him sympathetically in the classroom, क्या आप उसे दया दया भाव से उसके साथ बिहेव करेंगे? ऑप्शन नंबर सी है, you you will think that blindness in his destiny and hence you can not do anything. क्या आप इस बात को मान के बैठ जाएंगे कि जो उसकी ब्लाइंडनेस है वो उसकी डेस्टिनी है और आप उसके लिए कुछ भी नहीं करेंगे? और ऑप्शन नंबर फोर्थ है आपका, arrange a seat in front of the row and try to teach at pace convenient to him. क्या आप उसे फ्रंट रो पे बिठाएंगे और क्या आप उसको उसी पेस से पढ़ाएंगे ताकि वो कन्वीनियंट हो उस पेस में पढ़ने के लिए, उस स्पीड में पढ़ने के लिए और बाकी बच्चों के साथ कॉप अप कर पाए। सो, uh, सभी को पता होगा, I think option number D जो है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इसका।
तो यहाँ पर आपको सोचना है एज ए टीचर और एथिकली सोचना है कि आप एथिकली क्या वहाँ पर करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, as a teacher can be successful in if he और शी, एक टीचर कब सक्सेसफुल बनता है? Help students in becoming better citizen, impart subject knowledge to students, prepare students to pass the examination और present the subject matter in a well organised manner. अगर आप अपने सब्जेक्ट मैटर को, आप अपने सब्जेक्ट को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हो क्लास में, अच्छे से ऑर्गेनाइज तरीके से आप अपने सब्जेक्ट को प्रेजेंट कर पा रहे हो, then you, you you may become a successful teacher. तब आपको एक सक्सेसफुल, सक्सेसफुल टीचर माना जाएगा जब आप अपने सब्जेक्ट को अच्छे से एक्सप्लेन कर पा रहे हो अपनी क्लास में in organised manner. So option number D is the right answer. Question number eight देख लेते हैं, by which of the following methods the true evaluation of the student is possible. यहाँ पर इन चारों ऑप्शन में जो इवैल्यूएशन का मेथड है वो कौन सा है सही होगा? Evaluation at the end of the course, बिल्कुल एंड में हमें इवैल्यूएशन करना चाहिए बच्चों का। इवैल्यूएशन ट्वाइस अ ईयर, एक साल में दो बार कर लें बस। कंटिन्यूअस इवैल्यूएशन या फिर फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन। तो यहाँ पर इन चारों में जो राइट आंसर होगा that is option number C, कि जो हमें अपने स्टूडेंट का जो इवैल्यूएशन है दैट मस्ट बी कंटिन्यूअस। तभी हर कॉलेज में और हर एक स्कूल में आपने देखा होगा कि यूनिट टेस्ट वगैरह होते हैं, टेस्ट होते हैं, देन आपके, अ, इंटरनल एग्जाम होते हैं, देन उसके बाद एक्सटर्नल एग्जाम होते हैं। तो जो एग्जाम है, जो इवैल्यूएशन है, जो असेसमेंट है, दैट मस्ट बी कंटिन्यूअस। और ऐसा ही होता है, जो आपका असेसमेंट है वो कंटिन्यूसली होता ही रहता है, अ, throughout the year. Question number ninth, when some students are deliberately attempting to disturb the discipline of the class by making mischief, what will be your role as a teacher? अगर कुछ बच्चे क्लास में हल्ला मचा रहे हैं और इनडिसिप्लिन कर रहे हैं तो उस केस में आप क्या करेंगे? एक्सपेलिंग दोज स्टूडेंट्स, क्या आप उन्हें बाहर निकाल देंगे क्लास से, या फिर आइसोलेट दोज स्टूडेंट, या आप उन्हें अलग बिठा देंगे सब बाकी सब बच्चों से, या फिर reform the group with your authority, आप उनके ग्रुप में बच्चे चेंज कर देंगे, मतलब अच्छे बच्चे उन-, उनके ग्रुप में बिठा दिए और उनके ग्रुप से एक दो बच्चे निकाल के अच्छे ग्रुप में बिठा दिए, या फिर giving them an opportunity for introspection and improve their behaviour, क्या आप उन्हें अपॉर्चुनिटी देंगे क्या कि वो अपने आप को एक बार देख पाए। इंट्रोस्पेक्शन का मतलब होता है कि आत्मनिरीक्षण करना, अपने आप को देखना, सेल्फ इवेल्युएशन करना कि आप खुद कैसे हो, इस चीज का आप उन्हें अपॉर्चुनिटी देंगे। देन उसके बाद आप उनके बिहेवियर को इंप्रूव करने की एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेंगे। सो एथिकली अगर हम सोचें तो option number D is the right answer. वैसे एज ए टीचर आप लोग इसमें से भी कोई ऑप्शन कर सकते हैं, बट वो जो आपका आंसर होगा वो एथिकल नहीं होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो आपका आंसर है दैट मस्ट बी एथिकल, आपको एक एथिकल टीचर बनना है, एक, एक अग्रेसिव टीचर नहीं बनना है। क्वेश्चन नंबर टेन हो जाएगा आपका, teacher is said to be fluent in asking questions if he can ask meaningful question, as many question as possible, maximum number of questions in fixed time, many meaningful questions in fixed time. तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका, मतलब ज्यादा से ज्यादा आपको क्वेश्चन पूछने अपनी क्लास में, और that questions must be meaningful, question meaningful होना चाहिए और फिक्स टाइम में होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा टाइम आपने ले लिया क्वेश्चन को पूछने में।
Now next question number eleventh. Question number eleventh में लिखा हुआ है for maintaining an effective discipline in the class the teacher should. अगर आपको क्लास में डिसिप्लिन मेंटेन करके रखना है तो क्या करना चाहिए? Allow students to do what they what they like, बच्चों को करने दो जो उन्हें करना है, जो उन्हें पसंद आता है उसे करने दो। नेक्स्ट ऑप्शन है इसका deal with the students strictly, क्या आप बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट बन जाएंगे बच्चों के साथ? तो मैंने कि आपको बताया था कि आपको एथिकल रहना है, स्ट्रिक्ट नहीं बनना है, एज ए हमें एथिकल टीचर बन के आंसर करना है। ऑप्शन नंबर सी है give the student some problem to solve, कुछ बच्चों को प्रॉब्लम दे दो सॉल्व करने के लिए, लाइक कुछ क्वेश्चंस दे दो, कुछ केस स्टडी टाइप दे दो ताकि बच्चे बिजी हो जाएं। या फिर deal with the deal with them politely and firmly, हमें उनके साथ पोलाइटली बोलना चाहिए, उनके साथ फर्मली हमें बिहेव करना चाहिए। तो आज इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है those teachers are popular among students, कौन से जो टीचर हैं वो स्टूडेंट्स के बीच में पॉपुलर होते हैं, ऐसे कौन से टीचर्स होते हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन है इसका डेवलप इंटीमेसी विद देम, मतलब उनके साथ ज़्यादा मेलजोल बना के रखना। Help them solve their problems, उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में उनकी हेल्प करना। अवार्ड गुड ग्रेड्स, उनको अच्छे मार्क्स देने वाले टीचर्स, या फिर take classes on extra tuition fees, extra fees लेकर के उनकी एक्स्ट्रा क्लासें लेना। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा that is option number B, ताकि बच्चों की प्रॉब्लम अगर आप सॉल्व करते हैं तो जो आप एज ए टीचर आप बच्चों के बीच में ज़्यादा पॉपुलर रहते हैं। Question number thirteen, on the first day of his class if a teacher is asked by students to introduce himself he should. अगर बच्चों ने पहले दिन आपसे बोल दिया कि आप अपने आप को इंट्रोड्यूस करो, आप अपना इंट्रोडक्शन दो, तो एज ए टीचर आप क्या करोगे? Ask them to meet after the class, आप उनसे बोलोगे कि मुझे क्लास के बाद मिलना, तब मैं आपको बताऊंगा। Tell them about himself in brief, या आप अपने बारे में थोड़ा सा बताना स्टार्ट कर दोगे। उसके बाद आपका option number C, ignore the demand and start teaching, आप उनकी बात नहीं सुनोगे और पढ़ाना स्टार्ट कर दोगे। या फिर scold the student for his unwanted demand, या उन्हें डांट के बिठा दोगे और उसके बाद कोई आंसर नहीं करोगे। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी हो ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका B, tell them about himself in brief, आप अपने बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दे दोगे ताकि आपके बारे में वो लोग अवेयर हो जाएं कि आपने आपका नाम क्या है और आप कहाँ से पास आउट हैं और आप क्या पढ़ा रहे हैं बच्चों को, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका, which one of the following belongs to a projected ad. Projected ad क्या होती है? एक, एक प्रोजेक्टेड एड वो होती है लाइक आपके जो विजुअल प्रोजेक्टेड विजुअल एड्स होते हैं are pictures shown upon a screen using machine. आप लाइक एक प्रोजेक्टर होता है, एक प्रोजेक्ट लगा होता है, प्रोजेक्टर लगा होता है क्लास में, प्रोजेक्टर के थ्रू आप दिखाते हैं, कोई एड दिखाते हैं या कोई इमेजेस दिखाते हैं ताकि जो क्लास है that must be interactive, class जो आपकी इंटरेक्टिव हो सके और काफी इंटरेस्टिंग बना सको आप क्लास को, तो उसको बोलते हैं हम लोग प्रोजेक्टेड एड।
अब यहाँ पर प्रोजेक्टेड एड जो होता है यहाँ पर इसमें से कौन सी चीज़ इसमें बिलोंग करती है, तो ब्लैक बोर्ड इसका बिलोंग नहीं करेगा because projector जो है वो अलग ही अलग स्क्रीन पे चलता है, तो इसमें बिलोंग नहीं करेगा। इसके बाद है आपका डायोरामा। डायोरामा क्या होता है आपको I think पता होगा इसके बारे में, या नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। डायोरामा जो होता है वो थ्री डी मॉडल होता है। आपने देखा होगा एक मॉडल आपसे टीचर बनवाते हैं स्कूल में या कॉलेज में भी कई बार बनवाते हैं, जहाँ पे आप एक मॉडल बनाते हैं, एक मॉडल में आप थ्री डी मॉडल बनाते हैं, लाइक यहाँ पर एक बिल्डिंग खड़ी कर दोगे, यहाँ पर फॉर्म, एक ही फॉर्म का बनता है, है ना। फॉर्म का बनाने के बाद आप यहाँ पर इस पर एक बिल्डिंग खड़ी कर दोगे, बिल्डिंग के बाद आसपास यहाँ पर रोड दिखा दोगे इस तरीके से, कुछ दिखा दोगे इस तरीके से, यहाँ पर कुछ अदर अदर जो अदर ऑब्जेक्ट है उनको यहाँ पर शो करोगे। तो यहाँ पर जो डायोरामा होता है वो थ्री डी ऑब्जेक्ट होता है, जिससे आप एक, एक फिजिकल मॉडल बना करके प्रेजेंट करते हो एक सिचुएशन को, या एक कह सकते हैं एक ऑब्जेक्ट को आप यहाँ पर थ्री डी मॉडल में दिखाते हो। तो ये भी यहाँ पर इसमें बिलोंग नहीं करता है। इसका जाता है आपका एपिडियास्कोप। एपिडियास्कोप जो है वो इससे बिलोंग करता है, क्योंकि आपने I think इसको बारे में आप लोगों को नहीं पता होगा, मैं बता दूं थोड़ा सा एपिडियास्कोप क्या होता है, आप गूगल करेंगे तो आपको और डिटेल में पता चल जाएगा। एपिडियास्कोप जो होता है वो इसमें आप पिक्चर्स देख सकते हैं और पिक्चर्स क्रिएट कर सकते हैं, पिक्चर शो कर सकते हैं स्क्रीन पे, तो उसके लिए इसको यूज किया जाता है। तो आप इसके अंदर थोड़ा सा गूगल कर लेंगे तो और आपको इसके बारे में आइडिया हो जाएगा। बाकी इस, इसका जो रिलेशन है वो इसका प्रोजेक्टेड एड से रिलेशन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। उसका आता है ग्लोब। ग्लोब तो आपको पता होगा, जो ग्लोब होता है इस तरीके से, उसका जो थ्री डी मॉडल होता है तो वो भी आपका प्रोजेक्टेड एड से बिलोंग नहीं करता है। Now next question, question number 15, the essence of an effective classroom environment. Effective classroom environment कब बनता है? A variety of teaching aids, lively student teacher interaction, pin drop silence या स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन। देखो इफेक्टिव क्लासरूम तभी होगी जब आप बच्चों के साथ इंटरेक्शन करोगे। So there must be interaction with the students, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर स्वयं सिक्सटीन है, स्वयं इज ए पोर्टल फोर। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से करना है क्योंकि आजकल ये काफी ट्रेंडिंग में है और काफी करंट टॉपिक में चल रहा है ये। और आपको पता होगा कि एज लॉकडाउन लगा था तो ऑनलाइन क्लासेस जो थी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव हो गई थी। तो स्वयं जो है वो ऑनलाइन क्लासेस से रिलेटेड है, तो आपको इसके बारे में अच्छे से पढ़ना चाहिए, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है आपका, Swayam is a portal for. Swayam जो है वो किस चीज़ का पोर्टल है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑप्शन नंबर ए है promoting high quality education, improving access to high quality education, telecasting high quality educational content free of charge and both B and C. तो जो स्वयं है वो गवर्नमेंट की तरफ से स्टार्ट किया हुआ एक प्लेटफॉर्म है जिसमें आप हाई क्वालिटी एजुकेशन को कोई भी एक्सेस कर सकता है, और इसके अलावा जो इसका चार्ज है that is free of charge, यहाँ पर कोई कॉस्ट नहीं लगती है आपकी, आप यहाँ पर ऑनलाइन कोर्सेज कर सकते हैं। सो इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा that both B and C, जहाँ पर आप एक्सेस कर पाते हो हाई क्वालिटी एजुकेशन को, वो भी फ्री ऑफ चार्ज। तो इसका बोथ ऑप्शन हो जाएंगे B and C.
सो इसका option number D is the right answer. I think सबको समझ में आ गया होगा स्वयं क्या है। इसके अलावा आप स्वयं के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ लेना। क्वेश्चन नंबर 17 आ जाता है, government has approved the Swayam Prabha project for the operationalising home how many DTH TV channels. Swayam Prabha के अंदर कितने डीटीएच चैनल के ऊपर जो है वो आपका जो कोर्सेज है वो चलाना अनिवार्य किया गया है, जरूरी काम अप्रूव किया गया है, गवर्नमेंट ने अप्रूव किया है। तो ऐसे कितने चैनल्स हैं? ऐसे 32 चैनल्स हैं। So option number A is the right answer. ये आपको याद कर लेना, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है, बहुत ज्यादा चांसेस के आने के। सो क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर हो जाएगा 32। Question number 18, the academic performance of students can be improved if parents are encouraged to supervise the work of their wards. अपने बच्चों का काम वो सुपरवाइज करते हैं, डेली चेक करते हैं कि स्कूल में क्या दिया जा रहा है। अरेंज फॉर एक्स्ट्रा ट्यूशन, बच्चों की ट्यूशन लगवा दें और काम खत्म। रिमेन अनकंसर्न अबाउट इट, चिंता ही नहीं है क्या चल रहा है। इंटरेक्ट विद टीचर्स फ्रिक्वेंटली, और या फिर वो टीचर से डायरेक्ट फ्रिक्वेंटली पूछते रहें कि क्या चल रहा है हमारे बच्चे के साथ। तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर ए है that will be the right answer, क्योंकि जो पेरेंट्स हैं, जो टीचर्स हैं, सिर्फ उन्हीं की जिम्मेदारी नहीं है कि अच्छे बच्चे जो हैं अच्छे से परफॉर्म करें क्लास में और पढ़ाई में। जो पेरेंट्स हैं उनकी भी जिम्मेदारी बनती है, तो वो भी, उनको भी सुपरवाइज करना जरूरी है कि उनकी क्लास में और उनके बच्चों की लाइफ में, एजुकेशनल लाइफ में क्या चल रहा है। तो जो भी काम चल रहा है उसको सुपरवाइज करना एज ए पेरेंट्स बहुत जरूरी है। तो इसका option number A is the right answer. Now question number nineteen, ninetieth question है, which of the following is appropriate in respect of teacher student relationship. As a teacher student relationship कैसा होना चाहिए, इसका आपको आंसर करना है। So it must be very informal and intimate, काफी इनफॉर्मल हो, हो जाओ आप उनसे, मतलब काफी अपनी खुद की लाइफ स्टोरीज उनके साथ शेयर करने लग जाओ, या फिर काफी इंटीमेट हो जाओ, मतलब मेल जोल उनसे बढ़ा लो काफी ज्यादा। ये ऐसा नहीं करना चाहिए मैं as a teacher. Limited to classroom only, हमें ओनली क्लासरूम में पढ़ाओ, उसके बाद क्या मतलब है उनसे हमें कोई मतलब नहीं है, तो ऐसा भी नहीं है, बिल्कुल क्लासरूम तक भी हमें लिमिटेड नहीं रहना है, तो ये भी इसका आंसर गलत हो जाएगा। कॉर्डियल एंड रिस्पेक्टफुल, हमें उनके साथ कॉर्डियल एंड रिस्पेक्टफुल रहना चाहिए, तो दैट इज द रिलेशनशिप जो कि रिक्वायर्ड रहता है हर, हर एक स्टूडेंट और टीचर के बीच में, कि जो आपका रिलेशनशिप है दैट मस्ट बी रिस्पेक्टफुल और कॉर्डियल मतलब वार्म। वार्म मतलब होता है कि थोड़ा सा एज ए फ्रेंडली नेचर होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो आप तो आपसे वो बात ही नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। कॉर्डियल होना चाहिए, वार्म रिलेशनशिप हो और रिस्पेक्टफुल होना चाहिए। So option number C is the right answer. Question number twenty and last question, attitudes, concept, skills and knowledge are product. ये किस चीज के प्रोडक्ट हैं? मतलब अगर आप किसी एक चीज को गेन करते हो तो उसमें से ही ये चीजें निकल के आती हैं, तो वो कौन सी चीज है? लर्निंग है, रिसर्च है, हेरिडिटी है, एक्सप्लेनेशन है। तो आई थिंक सबको समझ में आ गया होगा इसका ऑप्शन क्या होगा। Option number A is the right answer. आप लर्निंग के थ्रू इन सभी चीजों को सीखते हो, एटीट्यूड्स हैं, कंसेप्ट हैं, स्किल्स हैं, नॉलेज है, तो learning is the right answer for question number twenty. So I think सबको समझ में आ गया होगा।
अभी हमारे यूनिट नंबर वन के 20 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। यूनिट वन में हम हर एक यूनिट के 20-20 क्वेश्चन करेंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगते हैं, जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, मैं उन टॉपिक को कवर करूंगा। तो आप इस चैनल के साथ स्टे ट्यून रहना, लगे रहना इस चैनल के साथ और आने वाली वीडियोस को जरूर देखना ताकि आपकी आपके पेपर वन की जो प्रिपरेशन है वो काफ़ी अच्छे लेवल की हो जाए। मैं हर एक यूनिट से उन्हीं MCQs को कवर करूंगा जिससे कि उस यूनिट के सारे टॉपिक कवर हो जाएं। सो, यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। So guys, completely UGC NET target based notes मेरे पास अवेलेबल है और ये जितने भी आपके 10 यूनिट हैं यूनिट वन की, इन 10 के 10 यूनिट के नोट्स मेरे पास अवेलेबल हैं और सारे के सारे जो नोट्स हैं वो यूनिट वाइज बने हुए हैं। सो आप मुझे व्हाट्सएप और कॉल कर सकते हैं इस नंबर पे। इन नोट्स के कुछ चार्जेस हैं, उन चार्जेस को पे करने के बाद आप इन नोट्स को मुझसे ले सकते हैं। मैं आपको hard copy by India post कर दूंगा, स्पीड पोस्ट कर दूंगा। तो आपको, आप पूरी इंडिया में कहीं भी रहते हो, किसी भी स्टेट में रहते हो, आपको चार से पाँच दिन में आपके घर पे नोट्स पहुंच जाएंगे। तो आप इस नंबर पे, इस गिवन नंबर पे आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। ये जो नोट्स मैंने बनाए हैं, इन नोट्स के अंदर मैं आपको बता दूं कैसे बनाए हैं। ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल ही एग्जाम ओरिएंटेड नोट्स हैं और कम्प्लीटली एग्जाम के पैटर्न को ध्यान में रख करके नोट्स मैंने बनाए हैं। और इसमें मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी डाले हुए हैं और प्लस इन इन 10 यूनिट के नोट्स के अलावा आप इन 10 यूनिट के नोट्स के पीछे मैंने प्रीवियस ईयर के पेपर भी लगाए हुए हैं। पिछले पाँच साल के पेपर आपको यहाँ मिल जाएंगे लगे हुए। तो यहाँ पर आपको नोट्स के साथ साथ प्रीवियस ईयर के पेपर भी मिल जाएंगे ताकि आप उनकी प्रैक्टिस कर सकें। और इसके अलावा जो नोट्स हैं वो बिल्कुल ही टारगेट बेस्ड हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं उसी टाइप के आपके मैंने टॉपिक इसमें कवर किए हुए हैं। तो अगर आप इन नोट्स को पढ़ते हैं तो 90% चांस है कि जो आपका जेआरएफ है वो क्वालिफाई हो जाएगा फर्स्ट अटेम्प्ट में ही। क्योंकि देखो चीज़ें पढ़, पढ़नी है हमें हर जगह, हम आप आप जो जितने भी टॉपिक आप कहीं से भी पढ़ सकते हो, लेकिन द थिंग इज कि अगर आप टॉपिक पढ़ रहे हो तो आप उस टॉपिक को उस पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ो जिस पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मैंने उसी पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर इन नोट्स को बनाया है। ये कंप्लीट कंप्लीटली टारगेट बेस्ड है। तो आप इन नोट्स के डेमो नोट्स मुझे मुझसे इस नंबर पे व्हाट्सएप के थ्रू मंगा सकते हैं। मैं चार से पाँच पेज फोटो क्लिक करके आपको डेमो नोट्स दिखा दूंगा ताकि आपको अगर आपको अच्छे लगे, समझ में आए कि हाँ अच्छे नोट्स हैं, तो आप मुझे आप मुझसे इन नोट्स को परचेज भी कर सकते हैं। सो गाइज फाइनली इस वीडियो में इतना ही। Subscribe UGC NET MENTOR YouTube channel, ये आपका अपना चैनल है। और thanks for watching. Share this video with all UGC NET aspirants. आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं जो भी UGC NET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, किसी भी सब्जेक्ट में प्रिपेयर कर रहे हो, बिकॉज पेपर वन जो है वो कॉमन है, सभी के लिए है, तो आपको इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनकी हेल्प हो सके और वो भी उनकी प्रिपरेशन भी पेपर वन की अच्छी हो सके। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching UGC NET MENTOR. Thank you so much.